Hello guys, welcome to my kitchen. So आज हम बनाने वाले हैं चिकन मसाला। तो चिकन मसाला का नाम सुनते ही हमें सिर्फ माइंड में एक चीज़ आती है, वो है स्पाइसेस की इसमें कितने सारे मसाले ऐड हुए होंगे। तो हमने यहाँ पे इसे बहुत ही कम मसालों में बनाया है ताकि जो बैचलर्स होते हैं हमारे, जिनके घर में ये सब मसाले स्टोर नहीं होते हैं पहले से, वो भी ये रेसिपी को फॉलो करके इसे बना सकते हैं और बहुत ही बढ़िया तरीके से बना सकते हैं। तो अगर ये रेसिपी आप लोगों को हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम अपनी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें कढ़ाई में तेल को गरम कर लेना है। तो हमने यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ किया हुआ है चिकन बनाने के लिए। उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे ये सब खड़े मसाले। तो खड़े मसाले में हमने यहाँ पे ये तीन चार मसाले ले लिए हुए हैं जो कि ईजिली अवेलेबल होता है सबके घरों में। अब हम यहाँ पे डालेंगे ये बारीक कटा हुआ प्याज। तो हमने यहाँ पे ये चार प्याज को अच्छी तरह से काट लिया एकदम बारीकी से और इसे हमें एकदम गोल्डन ब्राउन होने होने तक इसे पका लेना है। तो कुछ इस तरह से आपको एकदम फ्लेम को हाई करके इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है जो हमारे प्याज है। अब हम यहाँ पे डालेंगे ये अदरक लहसुन का पेस्ट। तो अदरक लहसुन का पेस्ट हमें बहुत ही अच्छी तरह से पका लेना है ताकि हमारे मसालों में इसके कच्चेपन का स्वाद ना आए। तो इसके लिए हमें इसे अच्छी तरह से भून लेना है। हमें यहाँ पे फ्लेम को हाई रखना है जब हम मसालों को भून रहे हैं। तो उसके बाद अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे ये चिकन पीसेस। तो चिकन पीसेस को हमने बहुत ही अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। आप लॉकडाउन में चिकन को खाने से घबराइए मत, ये जो इन्फेक्शन है वो चिकन्स में नहीं होने वाला है। तो आप चिकन को बिंदास खा सकते हैं। बस आपको एक चीज़ करनी है कि इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेना है जब भी आप इसे बाहर से लाओ। तो अब हमें यहाँ पे मसालों और चिकन को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। उसके बाद अब हम यहाँ पे डालेंगे ये लहसुन। तो लहसुन का जो chickencurry में मतलब चिकन मसाला में जो टेस्ट आता है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो आप इसे ऐड कर सकते हैं अगर आप लहसुन पसंद करते हैं तो, अदरवाइज़ ये आपके लिए बिल्कुल भी ऑप्शनल है। अब हमें यहाँ पे मसाले और चिकन पीसेस को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। उसके बाद अब हम इसे ढककर पकाएंगे। तो देखिए अब हमने इसको ढक दिया है यहाँ पे। उसके बाद हम यहाँ पे फ्लेम को मीडियम टू हाई कर देंगे और इसे 10 मिनट के लिए पका लेंगे। तो 10 मिनट के बाद आप देखेंगे कि जो आपके चिकन पीसेस हैं वाइट हो चुके रहेंगे, मतलब ये थोड़े पक चुके हैं। तो अब अभी भी यहाँ पे जो तेल है वो एक्स्ट्रा देखिए ऊपर से दिख रहे हैं, मतलब ये जो चिकन पीसेज है नीचे से बिल्कुल भी जले नहीं हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखें कि जब तक इसमें तेल है तब तक ये नीचे से जलेंगे नहीं, बट जैसे ही तेल ख़त्म होने लग जाएगा तो ये नीचे से जलने लग जाते हैं। तो आपको उस चीज़ का ध्यान रखना है, ऐसे इसे ढककर ज़्यादा टाइम तक नहीं पका लेना है। तो अब बारी है मसालों की। तो सबसे पहले हमने मसालों में हल्दी पाउडर डाल दिया है। उसके बाद अब हम यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। पे डाला है लाल मिर्च पाउडर। तो आप यहाँ पे अपने तीखेपन के अनुसार लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे ये गरम मसाला और चिकन मसाला। तो हमने यहाँ पे ये टू टेबलस्पून चिकन मसाला और गरम मसाला डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है।
तो शुरू में आपने सोचा होगा कि हमने इसमें इतने सारे ऑयल क्यों ऐड किए हुए हैं, तो इसका जो रीज़न है वो ये है कि जब चिकन मसाला होता है उसमें तेल और मसालों का ही क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होता है, तो इसलिए आपको इसमें तेल और मसालों की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखनी है ताकि जो आपका चिकन हो बहुत ही स्पाइसी और बहुत ही लाजवाब बने। तो अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे पानी। तो हमने यहाँ पे एक कटोरी जितना पानी ले लिया है। तो आप यहाँ पे अपने थिकनेस के अनुसार यहाँ पे पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो हमारा चिकन मसाला होता है थोड़ा थिक होता है तो ही खाने में अच्छा लगता है। इसके लिए आप यहाँ पे थोड़ा ही पानी ऐड करें, जितनी क्वांटिटी ज़रूरत है उतना ही ऐड करें। तो हमारे जो चिकन की पीसेज है वो पक चुके हैं, तो हमें यहाँ पे इसे ज़्यादा टाइम नहीं पकाना है। यहाँ पे हमने पानी डालने के बाद इसे ज़्यादा नहीं पकाया है क्योंकि जो हमारे चिकन की पीसेज है वो ऑलरेडी पक चुके थे। उसके बाद अब हम यहाँ पे डालेंगे ये स्वादानुसार नमक। तो नमक डालने के बाद आपको इसे एक बार चला लेना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो हमारे मसाले और चिकन है दोनों भी बहुत ही अच्छी तरह से पक चुके हैं, लेकिन ये अभी बहुत ज़्यादा थिक नहीं हुआ है जो हमारा मसाला है। तो हम इसे और 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे, जिससे क्या होगा कि जो हमारे मसाले हैं वो थोड़े और थिक हो जाएंगे और जो हमारा चिकन का पीसेज है उसमें जो मसाले हैं बहुत ही अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाएंगे। तो देखिए 10 मिनट हमने इसे लो फ्लेम पे पकाने के बाद जो हमारे मसालों की थिकनेस है देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी हो चुकी है और जो हमारे पीसेज है वो भी मसालों में एकदम अच्छी तरह से घुल गए। तो अब बस हमारा जो चिकन है वो रेडी हो चुका है। तो देखिए जो हमारा चिकन मसाला है देखते ही देखते बहुत ही झटपट तरीके से रेडी हो चुका है। तो आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और ये रेसिपी कैसी बनी है ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much guys for watching this video.